नमस्कार, आप देख रहे हैं Money9, मैं हूं संदीप ग्रोवर और स्वागत है आपका हमारे वीकेंड स्पेशल शो कंपनी नामा में। कंपनी नामा में हम आपको कॉर्पोरेट और स्टार्टअप जगत से जुड़ी बीते कारोबारी हफ्ते यानी सोमवार से शुक्रवार की तमाम बड़ी खबरों से रूबरू करवाते हैं। साथ ही हमारे खास सेगमेंट ऑन the radar के जरिए विवादों से जुड़ी खबरों की भी पूरी जानकारी देते हैं। तो शुरू करते हैं इस हफ्ते की खबरों का सिलसिला कॉर्पोरेट से जुड़ी बड़ी सुर्खियों के साथ और ले चलते हैं आपको पहली खबर की तरफ। Online food delivery platform Zomato जल्द ही Paytm का movie and events ticketing business खरीद सकती है। Zomato ने स्टॉक एक्सचेंजेस को दी गई जानकारी में इस अधिग्रहण को लेकर चल रही बातचीत को कंफर्म भी कर दिया है। हालांकि दोनों कंपनियां अभी तक किसी फाइनल डिसीजन पर नहीं पहुंच पाई हैं, क्योंकि Paytm ने भी केवल बातचीत होने को लेकर ही शेयर बाजार को जानकारी दी है। एक रिपोर्ट के मुताबिक ये डील 1600 से 1750 करोड़ रुपए में हो सकती है, जो कि Paytm के मार्केटिंग सर्विस कारोबार की सालाना आय के करीब है। अगर ये डील फाइनल होती है तो Zomato के लिए ये सबसे बड़े एक्विजिशंस में से एक होगा। इससे पहले कंपनी ने 2020 में ऊबर ईट्स को एक्वायर किया था और 2022 में ब्लिंकिट का चार हज़ार चार सौ सैंतालीस करोड़ रुपए में अधिग्रहण किया था। Zomato के लिए अधिग्रहण इसलिए अहम है क्योंकि Paytm मूवीज फिलहाल मूवी टिकट के सेगमेंट में लीडर माने जाने वाले बुक माई शो का सबसे बड़ा कंपेटिटर है। जहां तक Paytm की बात है तो आरबीआई की ओर से लिए गए एक्शन के चलते पहली बार रेवेन्यू घटने के बाद कंपनी का ये कदम रिवाइवल स्ट्रैटेजी का हिस्सा है। इस कारोबार की बिक्री से कंपनी की ट्रैवल और कैशबैक जैसे कोर बिजनेसेस पर दोबारा फोकस करने की मंशा है। दूसरी खबर ये थी कि 17 जून को कंपनी के non executive independent director Neeraj Arora ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है और सेबी के whole time director Rajiv Agarwal को इस पद पर नियुक्त किया गया है। 18 जून को Paytm का शेयर करीब दो फीसदी गिरकर चार सौ सत्रह रुपये पंद्रह पैसे पर और Zomato का शेयर करीब सवा दो फीसदी के उछाल के साथ एक सौ छियासी रुपये बीस पैसे के स्तर पर बंद हुआ। अगली खबर, Adani Ports को कच्छ में स्थित अपने मुंद्रा पोर्ट की क्षमता दो गुना से ज्यादा करने के लिए केंद्र सरकार से पर्यावरण और कोस्टल रेगुलेशन जोन से जुड़ी मंजूरी मिल गई है। इस क्षमता विस्तार पर पैंतालीस हजार करोड़ रुपए का खर्च होगा। इस तरह पोर्ट की क्षमता मौजूदा साढ़े बाईस करोड़ टन से बढ़कर इक्यावन दशमलव चार करोड़ टन कार्गो हैंडल करने की हो जाएगी। फिलहाल ये पोर्ट देश का सबसे बड़ा कमर्शियल पोर्ट है। 18 जून को Adani Ports का शेयर करीब एक फीसदी की बढ़त के साथ एक हजार चार सौ चालीस रुपए के स्तर पर बंद हुआ था। 19 जून को खबर थी कि Adani समूह सीमेंट सेक्टर के बाद अब डिफेंस सेक्टर में बड़ा दाव खेलने की तैयारी में है। Adani ग्रुप अब मिसाइल और ड्रोन टेक्नोलॉजी में हाथ आजमाने के मूड में है और समूह डिफेंस सेक्टर में अपनी पैठ मजबूत करने के लिए कंपनियों के अधिग्रहण यानी खरीदने का रास्ता अपना सकता है। एक रिपोर्ट के मुताबिक Adani ग्रुप ने डिफेंस सेक्टर में अधिग्रहण के लिए दो से ढाई अरब डॉलर यानी बीस हजार करोड़ रुपए से ज्यादा का फंड तैयार किया है। अधिग्रहण के लिए समूह की बेंगलुरु और हैदराबाद की ड्रोन कंपनियों से बातचीत चल रही है और अगले कुछ महीनों में ये डील पक्की हो सकती है। इससे समूह को डिफेंस क्षेत्र में अपनी स्थिति मजबूत करने में मदद मिलेगी। 19 जून को Adani Enterprises का शेयर करीब डेढ़ फीसदी गिरकर दो तीन हजार दो सौ चौंसठ रुपये पच्चीस पैसे के स्तर पर बंद हुआ था।
अगली दो खबरें आईपीओ बाजार से जुड़ी हैं। पहली ये कि दक्षिण कोरिया की ऑटोमोबाइल कंपनी Hyundai की भारतीय इकाई Hyundai मोटर इंडिया लिमिटेड यानी एचएमआईएल ने आईपीओ लाने के लिए मार्केट रेगुलेटर सेबी के पास डीआरएचपी दाखिल कर दिया है। ये इशू देश का अब तक का सबसे बड़ा आईपीओ हो सकता है, क्योंकि इस इशू के जरिए एचएमआईएल की ढाई से तीन अरब डॉलर यानी 21 से पच्चीस हजार करोड़ रुपए जुटाने की योजना है। इस आईपीओ में ऑफर फॉर सेल यानी ओएफएस के जरिए parent company Hyundai motor company यानी एचएमसी अपने करीब सवा चौदह करोड़ शेयर बेचेगी, जो कि कंपनी की कुल साढ़े सत्रह फीसदी हिस्सेदारी के बराबर है। इससे पहले मई 2022 में सरकार ने LIC की साढ़े तीन फीसदी हिस्सेदारी बेचकर करीब साढ़े करीब इक्कीस हजार करोड़ रुपए की रकम जुटाई थी। दूसरी खबर यह है कि मंगलवार 18 जून को Le Travenues Technology यानी ixigo के शेयरों की बाजार में लिस्टिंग हुई, जो कि धमाकेदार रही। एनएसई पर ixigo का शेयर एक सौ अड़तीस रुपये दस पैसे प्रति शेयर के भाव पर लिस्ट हुआ, यानी कि इशू प्राइस से साढ़े अड़तालीस फीसदी प्रीमियम पर लिस्टिंग हुई, क्योंकि इस आईपीओ का इशू प्राइस तिरानवे रुपये प्रति शेयर था। इस आईपीओ को निवेशकों से जबरदस्त रिस्पांस मिला था। यह आईपीओ कुल अट्ठानवे गुना सब्सक्राइब हुआ था, जिसके जरिए इस कंपनी ने कुल साढ़े सात सौ करोड़ रुपए के आसपास की रकम जुटाई है। कारोबार के अंत में Le Travenues Technology का शेयर एक सौ पैंसठ रुपये बहत्तर पैसे के भाव पर बंद हुआ, जो कि एक सौ अड़तीस रुपये दस पैसे के ओपनिंग प्राइस के मुकाबले बीस फीसदी के ऊपरी सर्किट पर है। वहीं तिरानवे रुपये के इशू प्राइस के मुकाबले अठहत्तर फीसदी के प्रीमियम पर है। 18 जून की शाम को खबर आई कि नमूरा ने एक सौ उनसठ रुपये नौ पैसे के भाव पर कंपनी की करीब पौने दो फीसदी हिस्सेदारी खरीदी है। 19 जून को शेयर साढ़े दस फीसदी की मजबूती के साथ एक सौ तिरासी रुपये सोलह पैसे के भाव पर बंद हुआ और दिन के दौरान शेयर ने एक सौ सतानवे रुपये पचास पैसे की ऊंचाई को छुआ, यानी कि लिस्टिंग के दो दिन के अंदर शेयर ने निवेशकों का पैसा दो गुना कर दिया है। अगली खबर, भारतीय जीवन बीमा निगम यानी LIC कई बड़े शहरों में मौजूद अपने प्लॉट्स और कमर्शियल बिल्डिंग बेचकर पैसा जुटाने की तैयारी कर रही है। कंपनी की प्रॉपर्टीज बेचकर 6 से 7 अरब डॉलर या 50 से 60 हजार करोड़ रुपए जुटाने की योजना है। LIC ने इसके लिए एक आंतरिक टीम भी बनाई है। ये टीम पूरे देश में LIC की रियल एस्टेट संपत्ति को बेचने के लिए योजना तैयार करेगी। प्रॉपर्टी बेचने की शुरुआत मुंबई से हो सकती है। LIC सबसे बड़ी इंश्योरेंस कंपनी होने के साथ साथ देश की तीसरी सबसे बड़ी लैंड ओनर यानी जमीन मालिक भी है। LIC के पास दिल्ली, मुंबई और कोलकाता जैसे कई बड़े शहरों में प्राइम लोकेशंस पर यानी महँगे इलाकों में जमीन और कमर्शियल इमारतें हैं। इनमें दिल्ली के कनॉट प्लेस में जीवन भारती बिल्डिंग, कोलकाता के चितरंजन एवेन्यू में LIC बिल्डिंग और मुंबई में एशियाटिक सोसाइटी और अकबर अली शामिल हैं। रिपोर्ट में कहा गया है कि अंतिम वैल्यूएशन में LIC के रियल एस्टेट एसेट्स की वैल्यू 50 से साठ हजार करोड़ रुपए आंकी गई थी, जबकि वास्तविक मूल्य इससे करीब पाँच गुना हो सकता है। प्रॉपर्टी बेचने के लिए नए सिरे से मूल्यांकन कराया जा सकता है। 18 जून को LIC के शेयर में करीब एक फीसदी की गिरावट के साथ एक हजार सत्तावन रुपए के स्तर पर कारोबार का अंत देखने को मिला।
अगली खबर, मंगलवार 18 जून को Paras Defence की एक दशमलव आठ फीसदी इक्विटी का बड़ा सौदा हुआ। एक हजार दो सौ बावन रुपये के औसत भाव पर हुए सात दशमलव शून्य लाख शेयरों के सौदे की वैल्यू अठासी दशमलव सात करोड़ रुपए आंकी गई है। इस ब्लॉक डील में खरीदारों की सूची में अगर देखें तो कई नाम सामने आए हैं। यह सौदा शुक्रवार की क्लोजिंग से करीब आठ फीसदी प्रीमियम पर हुआ। इनफैक्ट बीते शुक्रवार को शेयर में बीस फीसदी का ऊपरी सर्किट लगा था, क्योंकि उस दिन भी एक बल्क डील हुई थी और उस डील के जरिए अबू धाबी इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी यानी एडीआईए की कंपनी में एंट्री हुई है। शुक्रवार को एडीआईए ने बल्क डील में एक हज़ार एक सौ बीस रुपये इकहत्तर पैसे के औसत भाव पर पाँच दशमलव छह लाख शेयर खरीदे हैं, जो कि एक दशमलव चार चार फीसदी हिस्से के बराबर है। कंपनी के मैनेजमेंट ने एफ वाई ट्वेंटी एट तक ऑर्डर बुक बढ़कर दो हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए होने की संभावना जताई है, जो कि फिलहाल करीब छह सौ करोड़ रुपए के आसपास है। अठारह जून को शेयर में दूसरे दिन लगातार बीस फीसदी का ऊपरी सर्किट लगा और शेयर ने एक हज़ार तीन सौ अठासी रुपये पच्चीस पैसे की रिकॉर्ड ऊंचाई को भी छुआ। अगली खबर, Jubilant Pharmova की अमेरिकी subsidiary company Jubilant Pharma Holdings ने अपने लेंडर्स को साढ़े सात करोड़ डॉलर या 626 करोड़ रुपए के टर्म लोन का समय से पहले भुगतान करने के लिए नोटिस भेजा है। समय से पहले भुगतान कंपनी की ओर से स्वेच्छा से किया जा रहा है। 24 जून यानी अगली पेमेंट के दिन ये कर्ज चुकाने का ऑफर दिया गया है। 31 मार्च 2024 तक Jubilant Pharmova पर 3,414 करोड़ रुपए का ग्रॉस और दो हज़ार चार सौ सत्तावन करोड़ रुपए का नेट कर, नेट कर्ज था। साथ ही कंपनी की एक और सब्सिडरी जुबिलेंट ड्रैक्सी इमेज ने 5 करोड़ डॉलर के निवेश की घोषणा की है, जिससे यूएस में पीईटी रेडियो फार्मेसी नेटवर्क का विस्तार किया जाएगा। 18 जून को Jubilant Pharmova का शेयर करीब ढाई फीसदी गिरकर सात सौ सैंतीस रुपये पाँच पैसे पर बंद हुआ। हालांकि शुरुआती कुछ मिनटों में शेयर सात सौ अड़सठ रुपये तक भी उछल गया था। अगली खबर, भारतीय शेयर बाजार में बुधवार 19 जून को ब्लॉक डील का नया रिकॉर्ड बना। बुधवार को तेईस हजार करोड़ रुपए की ब्लॉक डील्स हुई हैं, जो शेयर बाजार में किसी एक दिन में हुई सबसे ज्यादा हैं। इन डील्स में सबसे ज्यादा योगदान Indus Towers की डील का था। Indus Towers के तिरपन दशमलव तीन करोड़ शेयरों का सौदा सत्रह हजार पैंसठ करोड़ रुपए में हुआ। इस डील के जरिए Vodafone Idea के विदेशी प्रमोटर वोडाफोन ग्रुप ने Indus Towers में अपनी अठारह फीसदी हिस्सेदारी बेचकर पंद्रह हजार तीन सौ करोड़ रुपए की रकम जुटाई है। इस डील के बाद Indus Towers में वोडाफोन ग्रुप की हिस्सेदारी घटकर तीन दशमलव एक फीसदी रह गई है। ब्लॉक डील होने के कुछ समय बाद Bharti Airtel ने कहा कि उसने Indus Towers में एक फीसदी अतिरिक्त हिस्सेदारी खरीदी है। उन्नीस जून को Bharti Airtel का शेयर करीब ढाई फीसदी गिरकर एक हज़ार तीन सौ तिरानवे रुपये नब्बे पैसे पर और Indus Towers का शेयर तीन फीसदी गिरकर तीन सौ चौंतीस रुपये पर बंद हुआ। हालांकि दिन के दौरान शेयर तीन सौ ग्यारह रुपये चालीस पैसे तक भी फिसल गया था। दूसरी डील है Gland Pharma की, जिसमें एक दशमलव शून्य दो करोड़ शेयरों या छह दशमलव दो फीसदी हिस्सेदारी का बड़ा सौदा हुआ, जिसकी वैल्यू एक हज़ार आठ सौ पंद्रह करोड़ रुपए आंकी गई है। इस बल्क डील में Shanghai based Fosun pharmaceutical group की ओर से निन्यानवे लाख शेयर या छह फीसदी हिस्सेदारी एक हज़ार सात सौ चौवन करोड़ रुपए में बेची गई है। ब्लूमबर्ग की एक रिपोर्ट के मुताबिक अगर फॉसन फार्मा को अपने हिस्से के लिए कोई खरीदार या ऑफर नहीं मिला तो ब्लॉक डील्स का सिलसिला आगे भी जारी रह सकता है। बता दें कि फॉसन फार्मा के पास Gland Pharma की करीब अट्ठावन फीसदी हिस्सेदारी है। 19 जून को Gland Pharma का शेयर करीब आधा फीसदी गिरकर एक हज़ार आठ सौ उनतीस रुपये पचासी पैसे पर बंद हुआ। हालांकि दिन के दौरान शेयर एक हज़ार सात सौ छिहत्तर रुपये तक यानी तीन फीसदी तक भी फिसल गया था। अगला नाम है ZF Commercial का, जिसके 14.3 लाख शेयरों की कई ब्लॉक डील्स हुई। पंद्रह हज़ार आठ सौ पच्चीस रुपये के औसत दाम पर हुए सौदे की वैल्यू 2260 करोड़ रुपए से ज़्यादा आंकी गई है। इस ब्लॉक डील के जरिए वैबको एशिया ने अपनी पाँच फीसदी हिस्सेदारी बेची है। मार्च तिमाही के अंत तक वैबको एशिया के पास कंपनी की पचहत्तर फीसदी हिस्सेदारी थी। 19 जून को ZF Commercial का शेयर करीब सात फीसदी की गिरावट लेकर सोलह हज़ार निन्यानवे रुपये पर बंद हुआ। हालांकि शेयर का इंट्राडे लो पंद्रह हज़ार तीन सौ अठहत्तर रुपये का था। बड़ी ब्लॉक डील्स में चौथा नाम है Sansera Engineering का, जिसके बासठ दशमलव पाँच तीन लाख शेयरों या ग्यारह दशमलव छह फीसदी हिस्से ने कई ब्लॉक डील्स के जरिए हाथ बदले। इन ब्लॉक डील्स की वैल्यू साढ़े सात सौ करोड़ रुपए आंकी गई है। इन ब्लॉक डील्स के जरिए क्लाइंट एबिन और C V C I G P two employee Abin fund की ओर से अपनी पूरी हिस्सेदारी बेच दी गई है। क्लाइंट एबिन ने पचास दशमलव तीन लाख शेयर यानी नौ दशमलव तीन आठ फीसदी हिस्सेदारी और C V C I G P two employee Abin ने बारह दशमलव दो लाख शेयर यानी करीब सवा दो फीसदी हिस्सेदारी बेची है। उन्नीस जून को Sansera Engineering के शेयर में पाँच फीसदी से ज़्यादा की मजबूती के साथ एक हज़ार दो सौ चौहत्तर रुपये के स्तर पर कारोबार का अंत हुआ। पर शेयर का इंटरडे हाई तेरह सौ सोलह रुपये पचानवे पैसे का था, जो कि बावन हफ्ते का उच्चतम स्तर भी है। अगली खबर, Indus Towers की ब्लॉक डील के अलावा भी Vodafone Idea का शेयर तीन खबरों के चलते फोकस में था। पहली ये कि कंपनी ने एसबीआई के नेतृत्व वाले बैंकों से टर्म लोन के रूप में तेईस हजार करोड़ रुपए जुटाने का प्रस्ताव तैयार किया है और कंपनी की दस हजार करोड़ रुपए की बैंक गारंटी लेने की भी योजना है। यह प्रस्ताव कुल पचपन हजार करोड़ रुपए की फंडिंग हासिल करने के लक्ष्य का ही हिस्सा है, जिससे एक तो फोर जी कवरेज मजबूत की जाएगी और दूसरा कुछ अहम मार्केट्स में फाइव जी रोल आउट शुरू किए जाएंगे। साथ ही खबर यह भी थी कि बुधवार को वोडाफोन पीएलसी ब्लॉक डील्स के जरिए Indus Towers में अपनी नौ दशमलव नौ फीसदी हिस्सेदारी बेच सकती है। मंगलवार अठारह जून को Vodafone Idea का शेयर करीब एक फीसदी की बढ़त के साथ सोलह रुपये सतासी पैसे के स्तर पर जाकर बंद हुआ था। इक्कीस जून को खबर थी कि Vodafone Idea ने सभी सर्कल्स में फाइव जी रोल आउट से जुड़ी जिम्मेदारी पूरी कर ली है। कंपनी के पास सत्रह सर्कल्स में फाइव जी स्पेक्ट्रम, स्पेक्ट्रम है और दोनों स्पेक्ट्रम बैंड्स में कंपनी ने रोल आउट ऑब्लिगेशन पूरे कर लिए हैं। फाइव जी रोल आउट के लिए कंपनी पर पंद्रह अगस्त दो हज़ार चौबीस तक की डेडलाइन है। इक्कीस जून को Vodafone Idea का शेयर करीब साढ़े तीन फीसदी की मजबूती के साथ सत्रह रुपये दस पैसे के स्तर पर बंद हुआ और शेयर का इंटरडे हाई सत्रह रुपये अट्ठाईस पैसे का था।
अगली खबर, सरकारी कंपनी HUDCO ने विदेशी लेंडर्स यानी कर्जदाताओं से 20 करोड़ डॉलर या 30 अरब जापानीज येन की रकम जुटाई है। जापान के सुमिटोमो मित्सुई बैंकिंग कॉरपोरेशन यानी एसएमबीसी ने इस डील का नेतृत्व किया, जिसमें कुल 9 लेंडर्स ने हिस्सा लिया। लेंडर्स की ओर से 15 अरब येन के इस इशू को मिले ओवर सब्सक्रिप्शन के चलते कंपनी ने ग्रीन शू ऑप्शन को भी एक्सरसाइज किया और कंपनी ने कुल 30 अरब येन की रकम जुटाई। इस रकम का इस्तेमाल कंपनी की ओर से लोन मार्केट में विस्तार के लिए किया जाएगा। 19 जून को HUDCO के शेयर में पौने एक फीसदी की बढ़त के साथ दो सौ बयासी रुपये नब्बे पैसे के स्तर पर कारोबार का अंत हुआ। अगली खबर, बीएलएस इंटरनेशनल से डीमर्जर के बाद बनी कंपनी BLS E-Services ने आदि फिडेलिस सॉल्यूशंस की पचपन फीसदी हिस्सेदारी खरीदने की घोषणा की है। यह हिस्सा खरीद एक सौ नब्बे करोड़ रुपए की एंटरप्राइज वैल्यू में पूरी की जाएगी। इस अधिग्रहण के लिए कंपनी करीब बहत्तर करोड़ रुपए का शुरुआती निवेश करेगी और बाकी रकम धीरे-धीरे वित्त वर्ष के दौरान चुकाई जाएगी। यह अधिग्रहण वित्त वर्ष 2025 की दूसरी तिमाही यानी सितंबर तिमाही में पूरा होने की उम्मीद है। 19 जून को BLS E-Services का शेयर करीब दो फीसदी की कमजोरी के साथ दो सौ सतहत्तर रुपये इक्यासी पैसे के स्तर पर बंद हुआ। अगली खबर, बेंगलुरु की Gokaldas Exports ने महाराष्ट्र की बीआरएफएल टेक्सटाइल्स के साथ स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप की घोषणा की है। इस पार्टनरशिप के तहत Gokaldas Exports की ओर से बीआरएफएल टेक्सटाइल में 50 करोड़ रुपए का शुरुआती निवेश किया जाएगा। ये निवेश ऑप्शनली कन्वर्टेबल डिबेंचर्स यानी ओसीडीज के जरिए किया जाएगा, जो कि चरणों में किया जाएगा। निवेश की कुल रकम 300 करोड़ रुपए तक हो सकती है। माना जा रहा है कि इस स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप के तहत एक साल के अंदर दोनों कंपनियों का मर्जर भी हो जाएगा। खबर के चलते 20 जून को Gokaldas Exports का शेयर करीब पांच फीसदी की तेजी लेकर दिन की ऊंचाई पर आठ सौ बहत्तर रुपए के स्तर पर जाकर बंद हुआ। अगली खबर, 20 जून को जनरल अटलांटिक सिंगापुर फंड और एशिया अपॉर्चुनिटीज फाइव मॉरिशस नाम के दो विदेशी निवेशकों ने ब्लॉक डील के जरिए PNB Housing के 1004 करोड़ रुपए के शेयर बेचे हैं। सात सौ छियासी रुपए के भाव पर हुई इस ब्लॉक डील के जरिए करीब सवा करोड़ शेयरों की बिक्री की गई है। मार्च तिमाही के अंत तक जनरल अटलांटिक सिंगापुर फंड के पास कंपनी की करीब दस फीसदी और एशिया अपॉर्चुनिटीज के पास करीब नौ दशमलव आठ आठ फीसदी हिस्सेदारी थी। इस ब्लॉक डील में मॉर्गन स्टैनली एशिया सिंगापुर और बीएनपी पारिबा फाइनेंशियल मार्केट्स के नाम खरीदारों की सूची में सामने आए हैं। बीस जून को PNB Housing का शेयर करीब साढ़े पांच फीसदी गिरकर सात सौ चौरानवे रुपये चालीस पैसे पर बंद हुआ और शेयर का इंट्राडे लो सात सौ पिचासी रुपये का था। अगली खबर, 20 जून को Rategain Travel Technologies के करीब इक्कीस दशमलव छह लाख शेयरों की ब्लॉक डील हुई। सात सौ पैंतालीस रुपए के भाव पर हुए सौदे की वैल्यू एक सौ इकसठ करोड़ रुपए आंकी गई है। इस ब्लॉक डील के जरिए कंपनी के एक public share holder Avtar holdings ने अपनी पूरी एक दशमलव आठ फीसदी हिस्सेदारी बेच दी है। 20 जून को Rategain ट्रैवल के शेयर में साढ़े तीन फीसदी की मजबूती के साथ सात सौ अठहत्तर रुपये अस्सी पैसे के स्तर पर कारोबार की समाप्ति हुई। हालांकि शुरुआती कुछ मिनटों में ही शेयर ने आठ सौ चौदह रुपये चालीस पैसे की ऊंचाई को भी छुआ था।
अगली खबर, शुक्रवार 21 जून को हुई ब्लॉक डील के जरिए ओलंपस कैपिटल एशिया ने Aster DM Healthcare में अपनी नौ फीसदी हिस्सेदारी बेची है। ओलंपस कैपिटल एशिया ने अपनी सहयोगी company Olympus Capital Asia Investments के जरिए यह हिस्सा 1530 करोड़ रुपए में बेचा है। 340 से लेकर 340 रुपए 13 पैसे की रेंज में हुए इस सौदे के जरिए साढ़े चार करोड़ शेयरों की बिक्री की गई है। इस सौदे के बाद ओलंपस कैपिटल एशिया की कंपनी में हिस्सेदारी दस दशमलव एक फीसदी से घटकर एक दशमलव एक फीसदी रह गई है। इस डील के जरिए Franklin Templeton mutual fund, Singapore government और मॉर्गन स्टैनली एशिया सिंगापुर ने कुल करीब सवा करोड़ शेयर खरीदे हैं। 21 जून को Aster DM Healthcare का शेयर करीब पौने सात फीसदी की मजबूती लेकर दिन की ऊंचाई के पास तीन सौ अस्सी रुपये बीस पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। अगली खबर, शुक्रवार 21 जून को Axis Bank में बल्क डील हुई, जिसके जरिए मॉर्गन स्टैनली ने बारह सौ पच्चीस रुपये पचहत्तर पैसे के दाम पर दो हजार तिरासी दशमलव सात सात करोड़ रुपए में एक दशमलव सात करोड़ शेयरों की खरीदारी की है। एनएसई पर मौजूद आंकड़ों के मुताबिक मॉर्गन स्टैनली ने बैंक की आधा फीसदी हिस्सेदारी खरीदी है। गौरतलब है कि बुधवार 19 जून को Axis Bank ने 336 करोड़ रुपए खर्च कर मैक्स लाइफ में अपनी हिस्सेदारी बढ़ाई थी। इस सौदे के बाद एक्सिस एंटिटीज की मैक्स लाइफ में कुल हिस्सेदारी उन्नीस दशमलव शून्य दो फीसदी से बढ़कर उन्नीस दशमलव नौ नौ फीसदी हो गई है। 21 जून को Axis Bank के शेयर में आधा फीसदी से ज्यादा की कमजोरी के साथ एक हजार दो सौ बत्तीस रुपये दस पैसे के स्तर पर कारोबार की समाप्ति देखने को मिली। तो ये थी बीते कारोबारी हफ्ते की कॉर्पोरेट जगत से जुड़ी बड़ी सुर्खियां। लेकिन अब रुख करते हैं कॉर्पोरेट जगत की ऐसी खबरों का जिनमें कोई ना कोई विवाद जुड़ा हुआ है। ऑन the radar के जरिए और आपको ले चलते हैं पहली खबर की तरफ। टाटा ग्रुप की फ्लैगशिप कंपनी और कैश काउ मानी जाने वाली TCS को लेकर बीते वीकेंड पर खबर थी कि यूएस की डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने कंपनी पर कुल उन्नीस दशमलव चार दो करोड़ डॉलर या करीब 1600 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। ये जुर्माना कंप्यूटर साइंस कॉर्पोरेशन यानी सीएससी की ओर से दाखिल मुकदमे के चलते लगाया गया है, जिसका अब डीएक्ससी टेक्नोलॉजी के साथ मर्जर हो गया है। यह मुकदमा पांच साल पहले दाखिल किया गया था, जिसमें TCS पर सीएससी के ट्रेड सीक्रेट्स चुराने का आरोप लगाया गया था। TCS ने कोर्ट की ओर से आए इस फैसले को चुनौती देने का फैसला किया है और कहा कि इस फैसले से कंपनी के ऑपरेशंस या वित्तीय स्थिति पर कोई असर नहीं होगा। 18 जून को TCS का शेयर एक चौथाई फीसदी से ज्यादा गिरकर तीन हजार आठ सौ उन्नीस रुपए के स्तर पर बंद हुआ था। अगली खबर, IIFL Finance को लेकर बैंकिंग रेगुलेटर आरबीआई की ओर से किए गए स्पेशल ऑडिट की प्रक्रिया पूरी हो गई है। इस ऑडिट के बाद कंपनी का कहना है कि उसने आवश्यक उपाय किए हैं ताकि आरबीआई की ओर से जाहिर की गई चिंताओं को दूर किया जा सके और भविष्य में ऐसी स्थिति दोबारा पैदा ना हो। यही नहीं, सुधारात्मक कार्रवाई को लागू करने के साथ साथ पॉलिसीज व प्रोसीजर्स की समीक्षा करने के लिए कंपनी ने एक टीम का गठन किया है। बता दें कि इस साल मार्च की शुरुआत में गोल्ड लोन कारोबार में कुछ गड़बड़ियों की जानकारी मिलने के बाद आरबीआई ने कंपनी को नए गोल्ड लोन देने पर रोक लगा दी थी। सोना गिरवी रखकर कर्ज देने के मामले में नियमों का उल्लंघन होने के चलते आरबीआई ने यह कदम उठाया था। कंपनी के गोल्ड लोन पोर्टफोलियो में सुपरवाइजरी गड़बड़ियां मिली थी। गोल्ड लोन मंजूर करते समय और डिफॉल्ट पर नीलामी के समय सोने की शुद्धता और शुद्ध वजन की जांच और सत्यापन यानी वेरिफिकेशन के मामले में खामियां पाई गई थी। ये गतिविधियां ग्राहकों के हितों को प्रभावित करने वाली थी। 18 जून को IIFL Finance का शेयर करीब ढाई फीसदी की बढ़त के साथ चार सौ इक्यासी रुपये नब्बे पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। अगली खबर, देश की सबसे बड़ी एयरलाइन कंपनी IndiGo की पेरेंट कंपनी इंटरग्लोब एविएशन ने बीते शुक्रवार की शाम को घोषणा की कि इंजन सप्लाई करने वाली कंपनी प्रैट एंड विटनी यानी पीएनडब्ल्यू ने पीएनडब्ल्यू से मुआवजा मिलेगा कंपनी को। ये मुआवजा कंपनी को पीएनडब्ल्यू की सहयोगी कंपनी इंटरनेशनल एरो इंजन्स के जरिए मिलेगा। हालांकि मुआवजे की रकम को लेकर कोई खुलासा नहीं किया गया है। दरअसल पाउडर मेटल इशू के चलते कंपनी को अपने 70 से ज़्यादा विमान ग्राउंडेड करने पड़े थे, क्योंकि जुलाई 2023 में पीएनडब्ल्यू ने घोषणा की थी कि इस इशू के चलते एयरबस ए थ्री ट्वेंटी नियो विमानों के इंजन कंपोनेंट्स में दिक्कतें आ सकती हैं, इसलिए इन विमानों की जांच करनी पड़ेगी और इस जांच के चलते 2023 से 2026 के दौरान 600 से 700 विमानों को ग्राउंडेड किया जा सकता है। 18 जून को IndiGo के शेयर में करीब पौने एक फीसदी की बढ़त के साथ चार हज़ार तीन सौ रुपये पच्चीस पैसे के स्तर पर कारोबार का अंत देखने को मिला। अगली खबर, एक प्रॉक्सी एडवाइजरी फर्म ने Raymond के शेयरधारकों को गौतम सिंघानिया को कंपनी के बोर्ड पर सीएमडी के रूप में दोबारा नियुक्त करने के प्रस्ताव के खिलाफ वोटिंग करने की सिफारिश की है। इस फर्म ने गौतम सिंघानिया की पत्नी नवाज मोदी की ओर से उन पर लगाए गए घरेलू हिंसा और फंड्स के दुरुपयोग के आरोप की स्वतंत्र जांच की मांग भी की है। यही नहीं, इस फर्म ने तलाक से जुड़े मुद्दे सुलझने और स्वतंत्र जांच की रिपोर्ट आने तक गौतम सिंघानिया और नवाज मोदी को कंपनी के बोर्ड से हटने की भी मांग की है। इतना ही नहीं, फर्म ने शेयरधारकों को गौतम सिंघानिया को मुआवजे के रूप में दी जाने वाली रकम के प्रस्ताव के खिलाफ भी वोटिंग करने की सिफारिश की है, क्योंकि फर्म का दावा है कि इस प्रस्ताव के मुताबिक उनको नियामक सीमा से ज्यादा रकम मिल रही है। 27 जून को होने वाली कंपनी की एजीएम में यह प्रस्ताव पारित होने के लिए शेयरधारकों के सामने रखे जाएंगे। 19 जून को Raymond का शेयर करीब दो फीसदी की गिरावट के साथ दो हज़ार चार सौ बयालीस रुपए के स्तर पर बंद हुआ था। अगली खबर, Zee Entertainment एंटरप्राइजेस लिमिटेड यानी जील के सीएफओ रोहित गुप-, कुमार गुप्ता ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। कंपनी ने मुकुंद गलगली को एक्टिंग सीएफओ के रूप में नियुक्त किया है। आपको बता दें कि मुकुंद गलगली जी ग्रुप के साथ 17 सालों से ज़्यादा से जुड़े हुए हैं और फिलहाल वो कंपनी के कमर्शियल एंड स्ट्रेटेजिक इनिशिएटिव्स का नेतृत्व कर रहे थे। इससे पहले 2024 में ही कंपनी के चार टॉप अधिकारी इस्तीफा दे चुके हैं। पिछले हफ्ते कंपनी के HR and transformation head Animesh Kumar ने इस्तीफा दे दिया था। इससे पहले अप्रैल में कंटेंट एंड इंटरनेशनल मार्केट्स के प्रेसिडेंट पुनीत मिश्रा ने अपना पदभार छोड़ दिया था। मार्च में रेवेन्यू एंड मोनेटाइजेशन बिजनेस के प्रेसिडेंट राहुल जोहरी के साथ साथ कंपनी के president and group chief technology officer Nitin Mittal ने भी अपने पद से इस्तीफा दे दिया था। 19 जून को Zee Entertainment का शेयर चार फीसदी से ज्यादा गिरकर एक सौ चौवन रुपये सत्रह पैसे के स्तर पर बंद हुआ था।
अगली खबर, हंटर बियर और पेंटागन विस्की ब्रांड के लिए फेमस Som Distilleries के लिए इस हफ्ते एक बुरी खबर आई। दरअसल मध्य प्रदेश सरकार ने कंपनी के लाइसेंस को सस्पेंड कर दिया है, क्योंकि कंपनी के रायसेन जिले में स्थित प्लांट से अट्ठावन बच्चों को रेस्क्यू किया गया है। बीते शनिवार को national commission for protection of child rights यानी एनसीपीसीआर की ओर से उनचालीस लड़कों और उन्नीस लड़कियों को रेस्क्यू किया गया है, जिनके हाथ केमिकल्स और अल्कोहल के एक्सपोजर के चलते जले हुए और बुरी तरह जख्मी पाए गए हैं। इन बच्चों में रोजाना स्कूल बस में बिठाकर बारह से चौदह घंटे काम करवाने के लिए ले जाया जाता था और बहुत मामूली वेतन दिया जा रहा था। बीस जून को Som Distilleries का शेयर करीब दो फीसदी गिरकर एक सौ तेरह रुपये अस्सी पैसे के स्तर पर बंद हुआ। हालांकि इंटरडे में शेयर एक सौ पाँच रुपये नब्बे पैसे तक भी फिसल गया था। अगली खबर, Religare Enterprises के बोर्ड के लिए इस हफ्ते सेबी की ओर से एक बुरी खबर आई। खबर यह है कि मार्केट रेगुलेटर सेबी ने Religare Enterprises के बोर्ड को बर्मन फैमिली की ओर से पब्लिक शेयर होल्डर्स से अतिरिक्त शेयर खरीदने की नियामक मंजूरी लेने के लिए आवेदन देने के लिए कहा है। सेबी का यह फैसला Religare Enterprises के बोर्ड की ओर से डाबर की प्रमोटर बर्मन फैमिली को रोकने के लिए जारी कोशिश के बिल्कुल विपरीत है। बर्मन फैमिली ने सितंबर दो हज़ार तेईस में Religare Enterprises में अपनी हिस्सेदारी बढ़ाकर करीब पच्चीस फीसदी कर ली थी, जिसके बाद सेबी नियमों के मुताबिक बर्मन फैमिली की ओर से कंपनी के पब्लिक शेयर होल्डर्स के लिए ओपन ऑफर लाना अनिवार्य हो गया था। लेकिन Religare Enterprises की ओर से सहयोग न मिलने के चलते बर्मन फैमिली ने सेबी का दरवाजा खटखटाया था। बीस जून को Religare Enterprises का शेयर चार फीसदी की मजबूती के साथ दो सौ तैंतीस रुपये साठ पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। अगली खबर, KEI Industries के दादरा एंड नगर हवेली और दमन एंड दीव में स्थित दो प्लांट्स में कर्मचारियों ने इस हफ्ते हड़ताल की घोषणा कर दी। इसके चलते इन दोनों प्लांट्स में उत्पादन रुक गया और इससे रोजाना करीब आठ करोड़ रुपए के उत्पादन पर असर हुआ। हालांकि कंपनी के पास सारे एसेट्स का इंश्योरेंस कवर मौजूद है। कर्मचारियों की ओर से अधिक वेतन की मांग और कुछ अन्य मुद्दों के चलते ये हड़ताल की गई है। कंपनी का कहना था कि वो लेबर कॉन्ट्रैक्टर्स के साथ लगातार बातचीत कर रही है और जो भी फैसला होगा उस पर कुछ समय में अपडेट जारी करेगी। बीस जून को KEI Industries के शेयर में चार सौ चार हज़ार तीन सौ एक रुपये पाँच पैसे के निचले स्तर से रिकवरी के बाद करीब एक चौथाई फीसदी की कमजोरी के साथ चार हज़ार चार सौ बाईस रुपये के स्तर पर कारोबार की समाप्ति देखने को मिली। अगली खबर, JM Financial को मार्केट रेगुलेटर सेबी ने राहत देने से इनकार कर दिया है। सेबी ने सात मार्च को जारी अंतरिम फैसले को बरकरार रखते हुए कंपनी की ओर से डेट सिक्योरिटीज के पब्लिक इश्यूज के मैंडेट लेने पर रोक लगा दी है। यानी कि कंपनी अब डेट इश्यूज के लिए लीड मैनेजर की भूमिका नहीं निभा पाएगी। ये रोक इकतीस मार्च दो हज़ार पच्चीस तक या अगले आदेश तक जारी रहेगी। हालांकि सेबी ने यह साफ किया है कि यह निर्देश इक्विटी इश्यूज के लिए लीड मैनेजर की भूमिका निभाने समेत अन्य एक्टिविटीज पर लागू नहीं होगी। स्टॉक एक्सचेंजेस को दी गई जानकारी में कंपनी ने यह भी बताया कि उसने स्वेच्छा से पूरे आईपीओ फाइनेंसिंग कारोबार को बंद करने का फैसला लिया है, जो कि subsidiary company JM Financial products कर रही थी। इक्कीस जून को JM Financial का शेयर सवा चार फीसदी से ज्यादा गिरकर तिरासी रुपये सत्तावन पैसे के स्तर पर बंद हुआ। हालांकि इंटरडे में शेयर बयासी रुपये छप्पन पैसे तक भी फिसल गया था।
तो कॉर्पोरेट जगत से जुड़ी इस हफ्ते की तमाम बड़ी खबरें हमने आपके सामने रख दी हैं। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं स्टार्टअप स्पेस की, स्टार्टअप अपडेट में, और चलते हैं पहली खबर की तरफ। इंडियन स्टार्टअप्स की ओर से 2024 में अब तक करीब 10,000 कर्मचारियों को नौकरी से निकाला जा चुका है। पिछले छह महीने में स्विगी, ओला, कल्टफिट, लीशियस, प्रिस्टीन केयर और बायजूस जैसे स्टार्टअप कंपनियों ने खर्चों में कटौती के लिए कर्मचारियों की छंटनी की है। दरअसल स्टार्टअप कंपनियों को फंडिंग मिलने में अभी भी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, इसीलिए कंपनियां भर्ती भी काफ़ी कॉशियसली कर रही हैं और पूरा फोकस मुनाफे को सुधारने के ऊपर है। लॉन्ग हाउस कंसल्टिंग की एक रिपोर्ट के मुताबिक 2024 में छंटनी का आंकड़ा 2023 की पहली और दूसरी छमाही से बेहतर है, यानी कम है। 2023 की पहली छमाही में 21,000 लोगों की नौकरी गई थी, वहीं दूसरी छमाही में करीब 15,000 लोगों को नौकरी से निकाला गया था। एक्सपर्ट्स का मानना है कि भले ही छंटनी की रफ्तार में कमी आई है, पर स्टार्टअप कंपनियों के लिए बुरा दौर अभी भी खत्म नहीं हुआ है। दूसरी खबर, ई कॉमर्स कंपनी फ्लिपकार्ट अब क्विक कॉमर्स बिजनेस में उतरने जा रही है। एक रिपोर्ट के मुताबिक कंपनी जुलाई में फ्लिपकार्ट मिनट्स के नाम से क्विक कॉमर्स बिजनेस में कदम रखेगी। खरीदारी करने के बाद ग्राहकों को 15 मिनट में डिलीवरी देने के लक्ष्य के साथ कंपनी अपना मार्केट शेयर यानी बाजार हिस्सेदारी बढ़ाना चाहती है। क्विक कॉमर्स में फ्लिपकार्ट के आने से स्विगी, जेप्टो और ब्लिंकिट के लिए कंपटीशन यानी प्रतिस्पर्धा बढ़ जाएगी। क्विक कॉमर्स कंपनियां प्रतिस्पर्धा से निपटने और अपना कारोबार बढ़ाने के लिए ग्रॉसरी डिलीवरी के अलावा अब अन्य उपयोगी सामान और इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स को अपने पोर्टफोलियो में शामिल कर रही हैं। तो इसी के साथ कंपनी नामा के आज के एपिसोड में बस इतना ही। इस हफ्ते का शो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय हमारे साथ जरूर शेयर करें। तो अगले शनिवार की शाम को आपसे फिर मुलाकात होगी इसी समय नई खबरों के साथ। तब तक आप देखते रहिए Money9. नमस्कार, शुभ रात्रि।